chutney तो आपने बहुत सारी खाई होंगी और बहुत तरह की खाई होगी, पर टमाटर और गुड़ की ये खट्टी मीठी और चटपटी chutney आप एक बार ज़रूर बनाकर खाएं। इसे आप पूड़ी, कचौड़ी और आलू के पराठों के साथ खाएं, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और चटपटी लगती है। खास बात यह है कि आप इसे एक हफ्ते तक फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो आइए देखते हैं ये कैसे बनता है। यहाँ पर मैंने पके हुए देसी लाल टमाटर लिए हैं। ये इस समय ठंडी के मौसम में बहुत ही ज़्यादा मार्केट में आता है और इसका छिलका काफ़ी पतला होता है और पल्प बहुत ज़्यादा होता है। इसकी chutney काफ़ी अच्छी बनती है। तो इस तरह के आप पके हुए ताज़े लाल टमाटर ले लें। 500 ग्राम टमाटर के लिए मैंने यहाँ पर 150 ग्राम गुड़ लिया है। आप इसे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा मीठा कर सकते हैं। तीन से चार सूखी लाल मिर्च, कलौंजी यानी मंगरेला आधा चम्मच, दालचीनी पाउडर बहुत ही थोड़ा सा लिया है, लहसुन की छः सात कलियां जिसे मैंने बारीक काट लिया है, अदरक का एक इंच का टुकड़ा लिया है मैंने जिसे कद्दूकस कर लिया, ये नमक है, आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर है ये, सौंफ आधा चम्मच और साथ में ये हींग। यहाँ पर मैंने पैन में तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल लिया है। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं। तेल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब मैंने इसमें हींग डाल दिया। हींग से स्वाद और टेस्ट बहुत ही ज़्यादा chutney का बढ़ जाता है। मंगरेला मैंने डाल दिया यानी कलौंजी, एक तेज पत्ता डाल देंगे। अब इसमें डाल देंगे सौंफ, कटे हुए बारीक लहसुन, कद्दूकस किया हुआ अदरक। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। फ्लेम को मैंने कम ही रखा है। सभी चीज़ें अच्छी तरह से भुन चुकी हैं। इसमें से अदरक और लहसुन की अच्छी सी खुशबू आ रही है। अब इसमें तीन चार लाल मिर्च मैंने डाल दिया, इसे भी भून लेंगे। सारी चीज़ें अच्छी तरह से भून चुकी हैं। अब इसमें कटे हुए टमाटर को डाल दूंगी। टमाटर को मैंने रफली काट लिया है। अब इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। इसे तीन से चार मिनट तक पकने देंगे ताकि टमाटर अच्छी तरह से गल जाए। अब इसको ढक देंगे और इसे बीच-बीच में चलाते रहें। चार मिनट हो चुका है इसे पकते हुए। ये देखिए टमाटर काफ़ी हद तक गल चुका है।
इसमें से बहुत ही अच्छी अदरक, लहसुन और हींग की खुशबू भी आ रही है। इससे लग रहा है कि chutney बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। प्लीज़ कमेंट करके बताएँ कि हमारे वीडियो कैसे लगते हैं। अब मैंने इसमें गुड़ को भी डाल दिया है। अब इसे भी थोड़ी देर के लिए ढक देंगे ताकि गुड़ अच्छी तरह से गल जाए। थोड़ा समय हो चुका है इसे पकते हुए। गुड़ देखिए अच्छी तरह से इसमें मेल्ट हो गया है। chutney का रंग भी थोड़ा देखिए गुड़ की वजह से डार्क आ गया है। इसे अच्छी तरह से चला देंगे। अभी इसे थोड़ी देर के लिए और ढक देंगे और इसे पकने देंगे। फ्लेम को मैंने कम ही रखा है। ढक्कन को अब हटा लेंगे। ये देखिए chutney काफ़ी हद तक पक चुकी है। इसकी थिकनेस देखिए, ये काफ़ी गाढ़ी भी हो चुकी है। अब इसमें डाल देंगे बहुत ही थोड़ी सी दालचीनी। अगर आपको दालचीनी पसंद है तो डालें, नहीं तो इसे स्किप कर दें। अब यहाँ मैंने भुना जीरा हुआ पाउडर डाल दिया आधा चम्मच। अब सबसे लास्ट में डालेंगे इसमें बहुत ही थोड़ा सा नमक। नमक से chutney का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो जाता है। अब इसे फिर से ढक देंगे और दो मिनट तक पकने देंगे। दो मिनट हो चुका है, chutney बिल्कुल बनकर तैयार है। ये देखिए, गैस को अब बंद कर देते हैं। टमाटर और गुड़ की चटपटी और खट्टी मीठी chutney बनकर बिल्कुल तैयार है। आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई करें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद।